हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम TIG Welding electrodes के बारे में समझेंगे। TIG Welding को GTAW भी कहा जाता है, गैस टंगस्टन आर्क वेल्डिंग। तो आज के वीडियो में हम समझेंगे TIG Welding के electrode डाया और लेंथ के बारे में, कितना कितना होता है कोड के हिसाब से, फिर Polarity के चॉइसेस कौन से मटेरियल के लिए कौन सी Polarity यूज़ करते हैं, क्यों यूज़ करते हैं, फिर समझेंगे Current Range, किस आ, क्या Current Range हमें Welding के दौरान रखना है, कितने एम्पियर्स के बीच में रखना है, और फाइनली हम समझेंगे colour coding. TIG welding electrode के ऊपर एक कलर कोड दिया रहता है, उसका मतलब समझेंगे। तो स्टार्ट करते हैं टॉपिक की शुरुआत करेंगे हम electrode डाया और लेंथ की। तो क्या क्या diameter और क्या क्या लेंथ कोड ने दे रखा है वो मैं आपको बताऊंगा। तो जो diameter कोड ने दे रखा है वो 0.5 से स्टार्ट होता है, 0.5 mm, 1 mm, 1.6 mm, 2 mm, 2.5 mm, 3.2 mm, 4.0 mm, 5.0 mm, 6.3 mm, 8.0 और 10.0। तो ये सारे परमिसिबल electrode के डाया हैं। अब इसके अंदर जो टॉलरेंस कोड में दे रखा है वो टॉलरेंस है 2.5 mm से छोटा जो electrode है उसके लिए टॉलरेंस है प्लस माइनस 0.05, और 2.5 से बड़ा या 2.5 electrode के लिए टॉलरेंस लिमिट जो दे रखा है वो है प्लस माइनस 1.0। और यहाँ मैं जिस कोड की बात कर रहा हूँ वो कोड है हमारा ISO 6848 या BSEN 26848। तो इस कोड के हिसाब से हम बात कर रहे हैं। अब electrode डाया देखने के बाद अब हम समझेंगे electrode लेंथ के बारे में, कितना लेंथ कोड ने दे रखा है परमिसिबल लेंथ। तो वो है चार लेंथ दे रखा है, 50 mm, 75 mm, 150 mm और 175 mm। ये चार लेंथ परमिसिबल है और इसमें जो टॉलरेंस होगा वो होगा प्लस माइनस 1 mm। तो लेंथ और डाया के बाद Polarity हम समझेंगे। फ्रेंड्स, जो Polarity ज़्यादातर मटेरियल के लिए यूज़ करना है वो है DCEN। ये होता है डायरेक्ट करंट electrode नेगेटिव, मतलब electrode को नेगेटिव टर्मिनल से कनेक्ट करेंगे और जॉब पीस को पॉजिटिव से। DCEN को स्ट्रेट Polarity भी कहते हैं, स्ट्रेट Polarity. तो जो materials हम DCEN में यूज करेंगे वो materials हैं कार्बन स्टील, स्टेनलेस स्टील और Copper and its alloy, copper और उसके अलॉयस, फिर निकल और उसके अलॉयस, निकल एंड इट्स अलॉयस, फिर टिटेनियम एंड इट्स अलॉयस, फिर जर्कोनियम और उसके अलॉयस। तो फ्रेंड्स ये सारे मटेरियल हम DCEN Polarity में यूज करेंगे। अब बात करते हैं जो दूसरी Polarity जो परमिसिबल है, एक तो डायरेक्ट करंट हो गया, दूसरा जो हम अल्टरनेटिंग करंट में दो मटेरियल बहुत ज़्यादा यूज होता है। अल्टरनेटिंग करंट में जो मटेरियल हम यूज़ करेंगे, Welding करेंगे, वो होता है एल्यूमिनियम और उसके अलावा और मैग्नीशियम। ये तो बहुत ही अल्टरनेटिंग करंट में यूज़ करते हैं क्योंकि इनके ऊपर, एल्यूमिनियम के ऊपर एक ऑक्साइड का लेयर होता है, एल्यूमिनियम ऑक्साइड का एक लेयर होता है, तो एसी करंट यूज़ करने पे एक वो क्लीनिंग एक्शन का काम करता है, ऑक्साइड लेयर को क्लीन करते जाता है। तो एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के लिए एसी करंट यूज़ करते हैं और बाकी सारे मटेरियल के लिए डीसी करंट यूज़ करते हैं, और जो Polarity यूज़ करते हैं वो है DCEN, direct current electrode negative. तो फ्रेंड्स ये तो हो गई Polarity की बात। उसके बाद Current Range समझेंगे, क्या होगा Current Range Welding के दौरान। तो जो Current Range हमें रखना है, हमने जो सबसे ज़्यादा पॉपुलर electrode डाया है उसी को लिया है। 1.6 mm डाया electrode के लिए अगर DCEN में यूज़ कर रहे हैं तो करंट होगा 60 एम्पियर्स से 150 एम्पियर्स के बीच में, और अगर एसी में यूज़ करेंगे तो बिटवीन 60 टू 125 एम्पियर्स होगा। अगर 2 mm डाया electrode है तो बिटवीन 100 टू 200 Polarity होगी और 85 टू 160 एम्पियर्स Polarity होगी। सिमिलरली अगर 2.5 mm है तो 170 टू 250 होगी और 120 टू 210 होगी। और अगर 3.2 mm डाया है तो 225 से 330 mm Polarity होगी और 150 से 250 एम्पियर्स एसी में Polarity होगी। सिमिलरली अगर 4 mm डाया है तो 350 टू 480 के बीच में DCEN एम्पियर्स होगी और एसी के लिए 240 से 350 इसकी एम्पियर्स होगी। तो फ्रेंड्स हमने Current Range समझ लिया। अब हम समझेंगे Color Coding. तो जैसा कि मैंने बताया आपको, देखिए फ्रेंड्स क्या होता है, या तो हम प्योर टंगस्टन को electrode के रूप में यूज कर सकते हैं या फिर टंगस्टन में स्मॉल अमाउंट में कुछ सब्सटेंसेस मिलाया जाता है, जैसे थोरियम, जर्कोनियम या लैंथेनम या सीरियम।
तो या तो प्योर टंगस्टन यूज होगा या थोड़ा सा अमाउंट थोरियम, जर्कोनियम या लैंथनम या सीरियम का यूज होगा। तो फ्रेंड्स ये मटेरियल या सब्सटेंसेस मिलाने का मेन मकसद होता है इलेक्ट्रॉन के एमिशन को बढ़ाना। इलेक्ट्रॉन का एमिशन बढ़ता है और उससे अच्छी वेल्डिंग होती है। तो इलेक्ट्रॉन के एमिशन को बढ़ाने के लिए थोड़े मोड़े अमाउंट में डाले जाते हैं। तो अगर प्योर tungsten electrode है तो उसके ऊपर जो Color Coding होगी वो होगी ग्रीन। थोरियम के लिए जो Color Coding होगा वो होगा रेड। जर्कोनियम के लिए जो Color Coding होगा वो होगा ब्राउन। लैंथनम के लिए Color Coding ब्लैक और सीरियम के लिए ग्रे या ऑरेंज। तो फ्रेंड्स ये मेनली Color Coding है। यहाँ अमाउंट के हिसाब से भी थोड़ा Color Coding ऊपर होता है, बट ये मोस्टली ये मैक्सिमम ये कलर कोड फॉलो होता है और ये कोड में दे रखा है। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you very much.